Vaibhav Gehlot बदर कर दिए गए हैं RCA से। कह रहे हैं कि बीजेपी उनके खिलाफ साजिश रच रही है, RCA के ऊपर कार्रवाई की गई है, ताला खोल करके 40 करोड़ रुपए के आसपास खेल परिषद को देने हैं। ऐसे में लगता है कि क्रिकेट एसोसिएशन जिस अंदाज से चली है वह मुख्यमंत्री ashok gehlot की जादूगरी से कम नहीं है। नमस्कार, मैं प्रदीप हूं, आप thinq 360 देख रहे हैं। rajasthan cricket association जिसकी सदारत कर रहे थे पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot के बेटे Vaibhav Gehlot, जोधपुर से जब वो सांसदी का चुनाव हार गए तो वैभव को कहां सेट किया जाए, ashok gehlot पे बहुत बड़ा दबाव था। ashok gehlot और पुराने राइवल रहे सीपी जोशी, वही सीपी जोशी याद दिलाते हैं आपको rajasthan में 2008 का विधानसभा चुनाव सीपी जोशी की सदारत में कांग्रेस 96 सीटें लाती है। सीपी जोशी एक सीट से, एक वोट से विधायक का चुनाव हार जाते हैं। वो सिर्फ विधायक का चुनाव नहीं हारे थे, वो हारे थे मुख्यमंत्री की कुर्सी। और इस मुख्यमंत्री की कुर्सी हारने के बाद सीपी जोशी को rajasthan में जड़ें जमाने से रोकने के लिए जादूगरी की शुरुआत होती है। ashok gehlot उस जादूगरी को रचते हैं। सीपी जोशी केंद्र में भेजे जाते हैं, पंचायत राज के मंत्री बनते हैं, सड़क परिवहन मामलों का चार्ज रहा, रेलवे के मंत्री रहे। सीपी जोशी प्रशासनिक दक्षता वाले व्यक्ति हैं, लेजिस्लेशन की समझ वाले भी व्यक्ति हैं और राजनीति के भी खिलाड़ी हैं। लेकिन ashok gehlot जो हैं उनका जादू सीपी जोशी को सल्टाने में कामयाब रहा। लेकिन 2018 में मुख्यमंत्री बने एक बार फिर से ashok gehlot, जब 2019 में अपने बेटे Vaibhav Gehlot की जोधपुर में ही अपने गृह जिले में अपने बूथ से हार देखते हैं तो लगता है कि पुत्र का राजनीतिक भविष्य क्या होगा। यह पुत्रों का राजनीतिक भविष्य सेट करने का इतिहास भारत में महाभारत काल से चला आ रहा है, कोई नई बात नहीं है। नेपोटिज्म अगर सबसे अधिक कहीं हावी है तो वो लोकतांत्रिक राजनीति है। अब यह स्थिति आगे बढ़ती है। सीपी जोशी पे न जाने क्या मंत्र फूंका गया कि जादूगरी के वो भी कायल हुए और सीपी जोशी संरक्षक बन जाते हैं। Vaibhav Gehlot की अध्यक्षता वाली RCA की, Vaibhav Gehlot को RCA का अध्यक्ष बनाते हैं। अब Vaibhav Gehlot किनारे किए गए हैं। उन्होंने कहा प्रदेश में ये किया वो किया, आरपीएल करवाए, ये करवाए, लेकिन इसमें चूंकि जो खेल हैं उसमें खेल कितना बड़ा हुआ है किसी से छुपा हुआ नहीं है। कहते हैं कि सैकड़ों करोड़ की तो टी शर्ट बांटी गई है खेल विभाग वाले ग्रामीण खेलों में। अब शहरी आईपीएल और तमाम चीजें जहां दुबई में क्रिकेट एसोसिएशन के जो सरताज हैं वो आनंद उठाए वीडियो में नजर आए, तो कितना खेल हुआ होगा ये समझ से परे हैं। वेदांता समूह जो है यहाँ पे एक स्टेडियम का निर्माण कर रहा है, 300 करोड़ से भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम का दावा है। आसपास जमीनें किसकी हैं, कौन किस तरह का लैंड डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट के आधार पर इस स्टेडियम को खड़ा किया जा रहा है, तमाम चीज़ें बाद में कभी खुलासा करेंगे आपके सामने एक एक करके। लेकिन RCA में खेल और खेला दोनों ही बड़े थे।
Vaibhav Gehlot इस खेल खेला के सरताज रहे। स्टैंड बनाए गए नियम विरुद्ध तरीके से एसएमएस स्टेडियम में, और जब स्टैंड पे ऑब्जेक्शन उठाया खेल मंत्री अशोक चांदना ने, तो उन्हें उसी स्टैंड पे बैठा के मैच भी दिखवाया। राजनीति की जादूगरी यही है, और वह राजनीति की जादूगरी जब खेलों में उतरती है तो फिर खेल के हाल बहुत बुरे होते हैं। Vaibhav Gehlot की सदारत वाली RCA में कुछ ऐसे ही खेल चले। अब चूंकि सत्ता बदलती है, नया सिस्टम आता है, अब नए अध्यक्ष कौन होंगे RCA के, बड़ा सवाल है। हाल ही में चूरू RCA के, चूरू का जो डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन है उसके चुनावों को लेकर Vaibhav Gehlot के सचिव थे भवानी सामोता, उन्होंने आरोप लगाया RCA के सचिव ने कि भाई ये असंवैधानिक है, उपाध्यक्ष इनके पक्ष में रहे। अब RCA के अध्यक्षों में नाम चल पड़ा है, राजेंद्र राठौड़ के बेटे पराक्रम राठौड़ का नाम आगे हैं, गजेंद्र सिंह खींवसर के बेटे धनंजय का नाम भी इसमें आगे बताया जा रहा है। लेकिन बनेगा कौन, और भी कोई नाम हो सकते हैं। लेकिन क्या वाकई में खेल खेल के तरीके से ही चलेगा, यह बड़ा सवाल है। लेकिन rajasthan में ऐसा होता दिख नहीं रहा। rajasthan में ashok gehlot भी आज लंबे अरसे बाद बयान देते हैं। Vaibhav Gehlot ने कहा है बीजेपी उन्हें टारगेट कर रही है। क्या टारगेट है Vaibhav Gehlot, क्यों टारगेट हैं? ईडी में बुलाए गए थे, इनके ऊपर किरोड़ी मीणा ने भी पहले आरोप लगाए थे। ऐसा नहीं है कि सत्ता में आने के बाद ही टारगेट किए जा रहे हैं। उन आरोपों में कुछ दस्तावेज थे, पैसा विदेश भेजे जाने का मामला था, कार रेंटल कंपनी के इश्यूज, तमाम तरीके की चीज़ें हैं जो हम पहले जिक्र कर चुके हैं। आपको क्या लगता है RCA पे हुई कार्रवाई और rajasthan में क्रिकेट के भविष्य पर अपनी राय हमें ज़रूर दें और thinq 360 को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।